इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Enzowin टैबलेट चार दवाओं से मिलकर बना है। इसका उपयोग विभिन्न स्थितियों के कारण सूजन और दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो सूजन को कम करके दर्द और सूजन को कम करने में मदद करते हैं। Enzowin टैबलेट अकेले या किसी अन्य दवा के साथ संयोजन में निर्धारित किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ अथवा बिना लिया जा सकता है। आपको इसे अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार नियमित रूप से लेना चाहिए। अपने चिकित्सक द्वारा अनुशंसित से अधिक न लें या अधिक समय तक इसका उपयोग न करें। यह दवा आमतौर पर बहुत कम या कोई साइड इफ़ेक्ट के साथ अच्छी तरह से सहन की जाती है। हालांकि, अगर आपको कोई ऐसा लक्षण महसूस होता है जो आपको लगता है कि दवा के कारण होता है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। दवा हर किसी के लिए उपयुक्त नहीं हो सकती है। इसे लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको कोई चिकित्सीय स्थिति या विकार है। अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताएं जो आप ले रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।